Hello friends, आज के इस वीडियो में हम आपको rice water के यूजेस के बारे में बताने जा रहे हैं कि rice water हमारी स्किन एंड हेयर के लिए कितना यूजफुल है, कितना इफेक्टिव है, कितना हेल्दी है। देखिए, हमने यहाँ पर लिए हैं दो टेबलस्पून राइस। अब हम इसको पहले सिंपल वाटर से वॉश करेंगे because इसमें जितने भी डस्ट हैं वो सब निकल जाएगी वॉश करने से। फ्रेंड्स, मैंने दो टेबलस्पून अपने हेयर की लेंथ के अकॉर्डिंगली लिए हैं। आप अपने हेयर की लेंथ के अकॉर्डिंगली इसे बढ़ा या घटा सकते हैं। लाइक अगर आपके हेयर ज़्यादा लॉन्ग है तो आप थ्री टेबल स्पून यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आपके लेंथ आपके हेयर की लेंथ शॉर्ट है तो आप one and half spoon add कर सकते हैं। देखिए, अब हमने इसको वॉश कर लिया है, जितनी भी इसमें डस्ट थी वो सब निकल गई है। फ्रेंड्स, एंशिएंट टाइम से ही हम rice water का यूज़ करते आ रहे हैं। ये बिल्कुल natural remedie है, इसमें कोई केमिकल यूज़ नहीं किया गया है। ये हमारे हेयर के लिए एक वरदान है, हमारी स्किन के लिए वरदान है। इसके यूज़ से हमारी स्किन हेल्दी हो जाती है, हमारे हेयर भी हेल्दी हो जाते हैं, हेयर ग्रोथ इम्प्रूव होती है। अब देखिए, हमने वॉश करने के बाद इसमें वाटर ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, इसको वाटर ऐड करके आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें एंड अपने अकॉर्डिंगली जितना आपके पास टाइम है, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको आधे घंटे के लिए इस तरीके से भिगोकर छोड़ दें और आधे घंटे बाद जो क्लाउडी वाटर होगा उसका यूज़ आप कर सकते हैं। या अगर आपके पास ओवरनाइट रखने का टाइम है, लाइक जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं इस वीडियो में, आप देख सकते हैं हमने इसको ओवरनाइट छोड़ दिया है। अब देखिए ओवरनाइट के बाद ये कैसा दिखता है। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से दिखेगा जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ये एकदम क्लाउडी वाटर हो गया है। इसको हम राइस क्लाउडी वाटर कह सकते हैं, इसको हम फर्मेंट वाटर भी बोल सकते हैं, ferment rice water. इसको फ्रेंड्स नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर ही रखना है, इसको ओवरनाइट फ्रिज में नहीं रखना है। इसको आप किचन में या कहीं भी रूम में भिगो के रख सकते हैं, इसको फ्रिज में ना रखें। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ऐसा हो गया है ये। अब आप इसको सेपरेटली एक अलग बाउल में निकाल लें इस वाटर को इस तरीके से। फ्रेंड्स, अब ये बहुत ही अच्छा सोर्स बन गया है vitamins एंड minerals का एंड इसकी प्रॉपर्टी एसिडिक भी हो गई है because of ferment. इसको हमने ओवरनाइट फर्मेंट किया है, उसकी वजह से इसमें विटामिन सी भी प्रचुर मात्रा में आपको मिलेगी, जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छी है। ये देखिए, ये बहुत अच्छा वाटर बन गया है rice water vitamins and minerals से।
इस तरीके से जितनी भी इसमें, कहने का मतलब ये है, जितना कुछ राइस में था वो सब हमने इसमें निकाल लिया है इस rice water में। Hair के लिए जो है friends, due to the presence of carbohydrate called in inositol, rice water has the ability to strengthen, maintain elasticity and reduce surface friction in hair. आप इसको पहले सिंपल स्किन पे यूज़ कर सकते हैं, लाइक जैसे कि हम आपको यूज़ करके दिखा रहे हैं। आपको क्या करना है, एक कॉटन, एक कॉटन लीजिए, कॉटन को आप डिप कीजिए इस वाटर में, rice water में, एंड अपने फेस पर सर्कुलर मोशन में मसाज कीजिए इसकी हेल्प से। इसको आप एज अ टोनर भी यूज़ कर सकते हैं, एज अ क्लिनजर भी यूज़ कर सकते हैं फेशियल में। इसको फ्रेंड्स आप चाहे तो जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं अपने फेस पे, या अगर आप चाहे तो एक स्प्रे बॉटल में भर लें इसे एंड उसके बाद अपने फेस या अपनी बॉडी या अपने हेयर पर कहीं भी स्प्रे कर सकते हैं इससे। एंड इसे आप एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं इजीली फ्रिज में। ये आपकी स्किन को टाइटनिंग करता है। इसके यूज़ से आपके स्किन, स्किन के जो पोर्सेस हैं वो मिनिमाइज होते हैं, आपकी स्किन हेल्दी दिखती है, ग्लोइंग दिखती है। अगर आपकी फेस पे एक्ने है तो एक्ने के लिए भी ये बहुत अच्छी ट्रीटमेंट है। आप डेली इस तरीके से आप अप्लाई करें, उससे धीरे-धीरे आपकी एक्ने वाली स्किन ठीक हो जाएगी। और उसके साथ-साथ अगर आपकी स्किन पे काफ़ी इचिंग है, काफ़ी ड्राइनेस है या फिर आपको टैनिंग है तो उसके लिए भी ये जो है rice water काफ़ी यूज़फुल है। आप उस पर भी यूज़ कर सकते हैं इजीली, आपको काफ़ी फ़र्क महसूस होगा। देखिए जिस तरीके से हम सर्कुलर मोशन में मसाज कर, कर रहे हैं इस वीडियो में, आप सेम इस तरीके से अपने फेस पर मसाज करें एंड मसाज करते रहें तब तक कि एब्जॉर्ब ना हो जाए स्किन में। देखिए ये एब्जॉर्ब हो गया है और कितनी healthy skin and glowing skin दिख रही है। इससे skin healthy, glowing and tight हो जाती है। ये देखिए डिफरेंस। अब हेयर में आपको क्या करना है, जैसे जिस तरीके से मैं अप्लाई कर रही हूँ अपने हैंड, फिंगर पोर्स के साथ अपने रूट्स में अप्लाई कर रही हूँ, आप डायरेक्ट इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं या आप कॉटन की हेल्प से भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपके हेयर में शाइनिंग आएगी, हेयर ग्रोथ अच्छी होगी, इलास्टिसिटी स्ट्रॉन्ग होगी और आपके हेयर हेल्दी होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आप इस तरीके से अप्लाई करें इसे। एज अ कंडीशनर भी अप्लाई कर सकते हैं।